दोस्तो अभी की टाइम में स्मार्टोच मार्केट के अंदर बहुत सारे नए नए ब्रैंड्स आ रहे हैं आज की इस वीडियो में हम इसी स्मार्टोच को डीटल में एक्स्प्लोर करने वाले हैं जानिंग इसके डीटल स्पैसिफिकिशन कैस की प्राइज होने वाली है और प्राइज की सबसे ये स्मार्टोच वैल्यू फॉर मनी है या फिर नहीं इसे के बारे में भी बात करेंगे सबस्टेफोल बात करें इस स्मार्टोच के डीजाइन के अपको बहुत ही बड़ी आई डीजाइन दिखने मिलता है इसे साथ ये स्मार्टोच इतने सारे विरेंट्स के अंदर अवेलेबल है इस डीजाइन के बात करें तो 1.83 इंचेस का नॉर्मल से डीजाइन दिखने मिलता है ब्लीटूथ कॉलिंग का फीचर है और इस वाच के अंदर आप कुछ कॉंटेक्स से उकरकी भी रख सकते है अगर इसकी वैकलाइफ की बात करें तो नॉर्मल इस पर 4-5 इसके असपास चल जाएगी अगर आप कॉलिंग फीचर के साथ यूज करते हो तो 1-2 दिन के असपास चल जाएगी रिलेटेड़ आपको नेरली सारे ट्रैकस दिखने मिलते हैं इसके हर्ट ट्रेट मांटर है पीचर जिसकी स्मार्ट पूपच्छ के अपके अदर आपको सो से भी जादा वाच फेजस दिखने मिलते हैं इस smart oge की weight की बात करें तो 60-70 gram के राउन इस smart oge को overall weight होने वाला है और ये smart oge made in India है बिसकी price की बात करें तो 18.95 रूपिज इसकी price है और इस price की साब से ये smart oge मुझे थोड़ी overpriced लगी smart oge overpriced भी है और इसा जिसके जो rating से वो भी इतने एच्छे खासी नहीं है मेरी suggestion लेगी कि इस budget में आपको और भी दूसरी smart oge is दिखने मिल जाएगी तो उनके पास आप देख सकते है